चमकते नैने वाली ये लड़की जिनका नाम है राखी पुरा नाम राखी मजुमदार गुलजार राखी जी का जन्म 15 अगस्त सन 1947 में हुआ पश्चिम बंगाल के नाधिया डिस्ट्रिक्ट के राना घाट इलाके में इनके पिता दरसल जूतों के व्यवसाई थे और पार्टिशन के बाद ये पश्चिम बंगाल में ही आके बस गए राखी जब एक टीनेजरी थी तब इनकी शादी बिंगॉली फिल्म डिरेक्टर अजेब इस्वास से कर दी गई जितने आनन फानन में शादी हुई थी तकरीबन उतनी ही चल्दबाजी में ये अपने पती आजेब इस्वास से अलग भी हो गई ऐसा माना गया कि राखी के लिए फिल्मी महौल ठीक नहीं था और इनके ससुराल में हर जगा फिल्मों की ही बाते होती थी चाहे वो घर हो कि बाहर वो और बात है कि आगे जाकर राखी फिल्मों से इस तरह से जुड़ी कि फिल्मों के बगएर इनका बजूदी नहीं मैंने कभी सड़कों पर कभी मंदिरों में अब तुम लोग उसे मार दोगे और मुझसे उसकी लाश उठाई दे जाएगी उसे बजा लो पेटा उसे बजा लो 1967 की बिंगॉली फिल्म बधू बरण में इनका काम बहुत सा रहा गया इनकी उम्र तब मातर 20 बरस की थी और उसके बाद या नजराई राश्री प्रड़क्शन की फिल्म जीवन मृत्यू में इसमें इनके हीरो थे धरमेंद्र फिर आई शशिक पूर और राखी स्टारर शर रहाना हुई बॉलिवुड के शेहिंशा अमिताब बच्चन के साथ भी यह बहुत मखबूल हुई चाहे वो फिल्म रही कभी कभी मुखदर का सिकंदर त्रिशूल बेमिसाल जुर्माना परसाथ की रात या फिर काला पत्थर और कस्में वादे मैं निए उनने सु आसी में यहमृता बच्चन की भावी का किरदार निवाती नजर आएं थी ॥िल्म शान में उनने सु ब्यासी में यह बिग बी की मम्मी थी फिल्म का नाम था शकती यह फिल्म इन्होंने इस लिए की थी क्योंकि इने मौका मिल रहा था महान अभीनेता दिलिप कुमार के साथ काम करने का माजी यह मेरा सवाग नहीं कि मैं आपके और सेवा कर सकूँ मुझे शमा किजेगा मैं आपको जोड़ कर जा रही हूँ हाँ माजी हाना कि राखी और अमिताब बच्चन ने एक साथ काम किया था फिल् की मान गई कि अपनी पहली शादी तूटने के बाद राखी न मन लगा लिया था फिल्मों में ही और इसी बीच इनके जीवन में आया एक शायर जो सिर्भ गीत एंहीं लिखता था ब़लकि फिल्में बनाता था डायलोggs भी लेगता था और कहानिया से शेड लिखे जिने पढ़कर यह अक्सर हसा करती थी और खुश हो जाया करती थी डादी क्या बात है डादी क्यों ना कि मैंने भी लड़का देख लिया तुमने मैं समझ किया वह लड़का कौन है और उसी ने इनकर दिल ऐसा जीता यह बन गए जीवन सा थी जी हाँ हम बात कर रहे हैं गुलजार सहाब की इस शादी से इन्हें एक बेटी हुई बेटी का नाम रखा मेगना पर बेटी के जरम के बाद ही इन दोनों ने अलग होने का फैसला कर लिया अपने पती से अलग हो यह मुंबई में एक बंगलो में रहने लगी जिसका नाम रहा मुक्तांगन उसके बाद उसे बेच कर यह एक अपार्टमेंट में शिफ्ट हो गई और उसके बाद पता चला कि यह मुंबई के नजदी की इलाके पनवेल में बस गई हैं असी के दशिक में आते आते इन्होंने कैरक्टर रोल्स प्ले करने शुरू कर दिये चाहे वो रही फिल्म राम लखन या पर शारुखान स्टार बाजीगर 1993 की फिल्म खलनायक में इनके काम को बहुत सा रहा गया और 1995 में आई करन अर्जुन को कौन भूल सकता है फिर तो फिल्मों की लाइन लग गई चाहे वो बॉर्डर रही कि सोल्जर या फिर रही बाक्षा इन्होंने सिल्वर स्क्रीन पर हमेशा कमाल करके दिखाया ये भी कहने में आती शोक्ति नहीं होगी कि उस जमाने में राखी जैसी खुबसूरत अभिनेतरी कोई भी नहीं थी यकिनन भारते सिनिमा के इतिहास में राखी जी का नाम हमेशा गर्व से लिया जाएगा महान प्रतिबहों के जीवन के बारे में जानने के लिए सब्सक्राइब करें पीपल एंड हिस्ट्री